हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे बुंदेसलीगा के लीग के मैच के बारे में और ये मैच खेला जाएगा बायर लेवरकुसेन और बोचुम के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन 11 प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाना है। ये सभी जानकारी आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी, बस आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए अब इन दोनों टीम की पॉइंट टेबल पर नज़र डालते हैं। तो guys, Bayer Leverkusen point table में फिलहाल के टाइम पर 9th position पर है। वहीं पर बात करें बोचुम फिलहाल के टाइम पर 15 पोजीशन पर है। तो दोनों टीमों की जो पोजीशन है उसमें भी हल्का सा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो गाइज अब बात आती है कि इन दोनों टीम में से हम किस टीम को आज के मैच में एक फेवरेट टीम मान चले, मतलब एक स्ट्रॉन्ग टीम मान चले। तो गाइज मैं फिलहाल के लिए बायर लेवरकुसेन को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। क्यों? क्योंकि ये मैच इस टीम के होम ग्राउंड में, और ये टीम जब भी अपना होम ग्राउंड में बोचुम के सामने मैच खेलती है या तो मैच को विन करती है या मैच को ड्रॉ खेलती है, लेकिन मैच को जल्दी से हारती नहीं है। तो इसीलिए मैं बायर लेवरकुसेन को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। लेकिन हम बात करेंगे जब ये दोनों टीम आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं तो किस तरह का परफॉर्मेंस इन दोनों टीम की ओर से देखने को मिलता है, और यहाँ से भी क्लियर ही हो जाएगा कि कौन सी टीम इस मैच में क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली हमारे समोली टीम क्रिएट करने के लिए ड्रीम11 पर। तो नजर डालते हैं इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर। तो गाइस इन दोनों टीम के बीच में last 6 head to head match खेले गए हैं और 3 मैच बायर लेवरकुसेन ने विन करे हैं, एक मैच इस टीम के सामने ड्रॉ खेला और 2 मैच हारे भी हैं। अटैक से 1.7 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस से 1.2 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया है। कहना का मतलब जब भी बायर लेवरकुसेन इस टीम के सामने मैच खेलती है अधिकतर मैचेस या तो विन करती है या मैच को ड्रॉ खेलती है, लेकिन जल्दी से लॉस करती नहीं है और अटैक काफ़ी शानदार काम करता है और डिफेंस जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती। अब हम बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीम के बीच में खेला गया उस मैच को दोनों टीम ने डिफेंसिव ड्रॉ खेला, ना ही गोल स्कोर किया और ना ही गोल डिफेंस कंसीड किया, और उससे मुकाबला बायर लेवरकुसेन इसी टीम के सामने 1-0 से विन की है। तो recently 2 head to head match इन दोनों टीम के बीच में काफ़ी लो स्कोरिंग देखने को मिले हैं, लेकिन उससे पिछले जितने भी मैचेस इन दोनों टीम के बीच में खेले गए उन सभी मैचेस में बायर लेवरकुसेन ने इस टीम के सामने गोल स्कोर भी किया है और डिफेंस से बराबर से गोल कंसीड भी किया है, और कहीं ना कहीं बायर लेवरकुसेन ने इस टीम के सामने 2 मैच विन करे हैं और 2 मैच लॉस किए हैं। तो उन मैचेस में 50-50 परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। लेकिन रिसेंट के 2 हेड टू हेड में ये पता चलता है कि बायर लेवरकुसेन इस टीम के सामने आज अच्छा कर सकती है। ओके, अब हम बात करते हैं इन दोनों टीम का जो करंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल टाइम जो परफॉर्मेंस है हम एक बार उस पर भी नजर डालते हैं। तो गाइस बायर लेवरकुसेन करंटली 6 मैच खेल चुकी है, 5 मैच इस टीम ने विन करे हैं और 1 मैच लॉस किया है। अटैक से 2.2 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस से 1.2 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो करंट फॉर्म अगर इस टीम का देखा जाए तो वो काफ़ी मजबूत है, अटैक से लेकर डिफेंस तक, और अधिकतर मैचेस जीत लेती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच बोरुसिया मोनचेन बल्क के सामने टीम 5 ने 3-2 से मैच को विन किए और एक मैच इस टीम ने कोपेनहेगन के सामने 1-0 से विन किया है और उसे पिछले 2 मैच इस टीम ने विन करे। दोनों मैच में इस टीम ने काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस किया है अटैक से और डिफेंस से भी एक एक गोल कंसीड किया है। और एक मैच ग्लासगो रेंजर्स के सामने टीम जरूर 3-0 से हारी है, लेकिन उससे मुकाबले टीम 3-0 से मैच को विन भी की है। तो करंट फॉर्म बायर लेवरकुसेन का काफ़ी मजबूत है अटैक से लेकर डिफेंस तक। तो अब हम बात करते हैं बोचुम का जो करंट फॉर्म उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल टाइम जो परफॉर्मेंस है हम एक बार उस पर भी नज़र डालते हैं। तो गाइस VfL Bochum currently 6 match खेली है और इस टीम ने सिर्फ एक ही मैच विन किया है, 3 मैच ड्रॉ खेले और 2 मैच लॉस किए। अटैक 1 गोल पर मैच स्कोर है, डिफेंस 1.5 गोल पर मैच स्कोर कंसीड कर देता है। तो अटैकिंग परफॉर्मेंस भी डाउन है और डिफेंस भी थोड़ा सा गोल कंसीड कर देता है और मैच को विन भी नहीं कर पाती। अब हम बात करें जो पिछला मैच हेर्था बर्लिन के सामने टीम 3-1 से मैच को विन कर गई, 3 गोल स्कोर किया लेकिन डिफेंस से 1 गोल कंसीड किया। और एक मैच इस टीम ने अटैकिंग ड्रॉ खेला, 1 गोल किया और डिफेंस से 1 गोल कंसीड किया और उसे मुकाबले ये टीम 3-0 से हारी है। और एक मैच अटैकिंग ड्रॉ खेली, उसे मुकाबले फिर 2-0 से हारी और एक मैच फिर इस टीम ने अटैकिंग ड्रॉ खेला। तो करंट फॉर्म अगर इस टीम का देखा जाए तो फिलहाल टाइम पर अटैक अच्छा है लेकिन डिफेंस से गोल कंसीड कर देती है और मैच को हार या ड्रॉ में तब्दील करती है। तो फाइनल गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन prediction क्या होनी चाहिए। तो गाइज सबसे पहले हमने इन दोनों टीम की पॉइंट टेबल पर नजर डाली, फिर हमने इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर नजर डाली, फिर हमने इन दोनों टीम के रीसेंट फॉर्म पर भी नजर डाली। अगर हम इन तीनों फॉर्मेट को एक साथ कंपेयर कर लें कि कौन सी टीम का मजबूत पक्ष रहा है इन तीनों फॉर्मेट में, तो गाइस पॉइंट टेबल का अकॉर्डिंग बायर लेवरकुसेन एक बेहतर पोजीशन पर है as compare to Bochum. Bochum इस लीग की बॉटम टीम है। और हेड टू हेड का अकॉर्डिंग देखा जाए तो बायर लेवरकुसेन ने इस टीम के सामने अधिकतर मैचेस या तो विन करे हैं या ड्रॉ खेले, लेकिन मैच को जल्दी से लॉस नहीं किया है। और रीसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग देखा जाए तो बायर लेवरकुसेन का अटैक और डिफेंस काफ़ी मजबूत है और मैच को विन भी किया है। और बोचुम का परफॉर्मेंस काफ़ी गंदा है अटैक से लेकर डिफेंस तक और मैच को हार भी जाती है। तो तीनों फॉर्मेट में आपको बायर लेवरकुसेन ही एक स्ट्रॉन्ग टीम देखने को मिलेगी, तो इसीलिए मैं इस टीम को एक स्ट्रॉन्ग टीम मान के चलता हूँ। तो फाइनल गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन prediction क्या होनी चाहिए, मतलब इस मैच में कितने गोल होने चाहिए। तो मेरा मानना यह है दोस्त कि कम से कम आज का मैच में बायर लेवरकुसेन की तरफ से आपको 2 गोल तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे और शायद डिफेंस गोल कंसीड ना करे। ओके, क्यों? क्योंकि बोचुम का इतना बेहतर अटैकिंग परफॉर्मेंस है नहीं और लेवरकुसेन का डिफेंस मजबूत है, तो इसलिए मैंने इस मैच को प्रेडिक्ट किया है 2-0 और 2-0 के आधार पर ही हम अपनी ड्रीम11 team क्रिएट करेंगे ड्रीम11 पर। उससे पहले हम बात करेंगे इन दोनों टीम के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितने असिस्ट किए हैं, क्योंकि अभी तक जो हमने बात की है इस वीडियो में कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी, लेकिन कौन कौन से प्लेयर हमारी टीम में इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के मैच में, वो सारी जानकारी आपको कंप्लीट दी जाएगी। और हाँ दोस्त, अगर आप चैनल पर नए हो ना तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो इन्फॉर्मेशन आपके लिए इस यूट्यूब चैनल पर कंप्लीट मिलती रहेगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। बात करते हैं सीधे मुद्दे के प्लेयर वाइज की कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितने असिस्ट किए, तो नजर डालते हैं सबसे पहले हम बायर लेवरकुसेन के प्लेयर्स पर, फिर हम बात करते हैं VfL Bochum के प्लेयर्स पर कि कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितने असिस्ट किए हैं। तो चलिए देखते हैं बायर के प्लेयर्स को।
तो गाइस बायर लेवरकुसेन की तरफ से हाईएस्ट गोल टेकर मूसा डियाबी, जिसने इस टीम के लिए 6 गोल स्कोर किए हैं। जेरेमी, इसने इस टीम के लिए 5 गोल किए हैं। करीम है डेमिरबे, जिसने 3 गोल स्कोर किए हैं। बेकर ने भी 2 गोल किए हैं और यहाँ से आमिरी जिसने 2 गोल स्कोर किए। पैट्रिक सिक है मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर है, प्रीवियस सीजन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था, इस सीजन में इसने सिर्फ 2 ही गोल स्कोर किए हैं। फिर यहाँ से रॉबर्ट एंड्रिक है और बाकी जितने और भी प्लेयर्स हैं उन सभी का आपके सामने रिकॉर्ड है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। लेकिन जो आपकी टीम में आज के मैच में होने चाहिए, मूसा डियाबी खेलेगा तो लेकर चलेंगे, जेरेमी इनको भी लेकर चलेंगे, कमी मतलब करीम डेमिर भी एक इंपॉर्टेंट है, इनको भी लेकर चलेंगे, नदीम आमिरी और यहाँ से मिचेल बेकर, इन दो में से जो एक खेलेगा उसको हम टीम में लेकर चलेंगे, बल्कि हम पैट्रिक सिक को भी अपनी टीम में पिक करके चलेंगे। ओके, तो अब हम बात करते हैं इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए और ड्रीम11 पर एक असिस्ट के 20 पॉइंट मिलते हैं। तो चलिए नजर डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट में देखा जाए तो मूसा डियाबी है, 3 असिस्ट निकाल चुका है। करीम डैमिर भी जिसने 3 असिस्ट निकाले, एडम होलोजक 3 असिस्ट, बाकी जेरेमी का 2 असिस्ट है। बाकी जो ऑप्शन बचते हैं उन सभी का भी एक एक असिस्ट है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यही वो प्लेयर्स हैं आपको जो बार बार इस मैच में गोल और असिस्ट में देखने को मिलेंगे। ओके, तो अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम उसके जो प्लेयर्स उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितने असिस्ट किए। तो हम नजर डालते हैं बोचुम के प्लेयर्स पर भी। तो गाइस बोचियम की तरफ से हाईएस्ट गोल टेकर होपमान, जिसने इस टीम के लिए 6 गोल स्कोर किए हैं। सिमोन जोलेर जिसने 3 गोल स्कोर किए हैं। क्रिस्टोफर एंटीवी जिसने 2 गोल किए हैं और यहाँ से फिलिप फोस्टर जिसने 1 गोल किया है। और बाकी जो ऑप्शन बचते हैं उनका भी आपके सामने रिकॉर्ड है। लेकिन ये प्लेयर्स आपकी टीम में आज के मैच में होने चाहिए क्योंकि इनका गोल में भी और असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन मिल जाता है। ओके, अब हम बात करते हैं इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए। तो चलिए हम नजर डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट में देखा जाए फिलिप फोस्टर जिसने गोल में भी और असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन किया है, तो आपकी टीम में आज के मैच में ये प्लेयर्स होना चाहिए, तो आप इन्हें अपनी टीम में लेकर चलना। फिर यहाँ से क्रिस्टोफर एंटीवी जिसने 3 असिस्ट निकाले हैं। बाकी जितने ऑप्शन बचते हैं, जो प्लेयर बचते हैं उनका आपके सामने रिकॉर्ड भी है, आप इनका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, तो अब बात आती है इस मैच का स्कोर लाइन prediction. हमने इस मैच को प्रेडिक्ट किया है 2-0 और 2-0 के आधार पर क्या रहनी चाहिए इस मैच जो हमारी स्मॉल लीग टीम है ड्रीम11 पर। तो सीधे नजर डालते हैं इस मैच की ड्रीम11 team पर और इस वीडियो का सेकंड बेस्ट पार्ट पर, जहाँ पर मैं आपके लिए हर एक प्लेयर के बारे में पूरी तरह जानकारी दूंगा किस प्लेयर को ग्रांड लीग में लेकर चलना, किस प्लेयर को स्मॉल लीग में लेकर चलना। ओके, तो चलिए टीम पर ही नजर डालते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं गोल कीपिंग सेक्शन से। उससे पहले मैं आपके लिए बता दूं बायर लेवरकुसेन इस मैच में एक स्ट्रॉन्ग टीम है, तो स्ट्रॉन्ग टीम का हम मैक्सिमम पिक करेंगे अपनी टीम में प्लेयर को, और बोचू में एक हल्की टीम है तो हम इस टीम तरफ से 4 ही प्लेयर लेकर चलेंगे। हमें अपनी टीम में 11 प्लेयर्स को जगह देनी है, किस प्लेयर को कैप्टन बनाना है और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाना है और किस प्लेयर को ग्रांड लीग और स्मॉल लीग में लेकर चलना है, ये सारी जानकारी अब आपके लिए कंप्लीट दी जाएंगे। ओके, तो गोल कीपिंग सेक्शन में आपके पास बोचूम की तरफ से जो गोल कीपिंग करता नजर आए उन्हीं प्लेयर को अपनी टीम में लेकर चलना। बाकी यहाँ से लेवरकुसेन के गोलकीपर को मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। क्यों? क्योंकि बायर कोसन एक बहुत अटैकिंग टीम है और अटैकिंग टीम जब है तो दूसरी टीम के गोलकीपर के पास ज़्यादा टेस्ट होने का चांसेस है आज के मैच को, तो इसलिए हम रीमान को अपनी टीम में एज ए गोलकीपर पिक करते हैं। बात करते हैं डिफेंडिंग सेक्शन से, जो कि यहाँ पर आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सेक्शन स्टार्ट होता है। क्यों? क्योंकि आपके लिए सेंटर फॉरवर्ड और मिडफील्डर तो सब अच्छे से बता देंगे, लेकिन डिफेंडर सेक्शन एक बेस्ट होता है जिसमें आपको सिलेक्शन करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो मेरी पहली चॉइस यहाँ से अगर यही डिफेंडर खेलते रहे तो यहाँ से ता एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा हिन कैफी, जो कि हेडर में स्ट्रॉन्ग है, सेंटर बैक है, गोल आ सकता है लेकिन चांसेस बहुत कम रहते हैं। इस प्लेयर का इंटरसेप्शन टैकल का भी कम रहते हैं। अगर आप ग्रांड लीग खेल रहे हो तब तो लेके चलना, अगर स्मॉल लीग खेलो तो आप चाहे तो ड्रॉप भी कर सकते हो। यहाँ से टैप सोबा एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा तो इसलिए हम पिक करेंगे। जेरेमी इस टीम की तरफ से गोल में भी असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन रखा है और इन्हें आराम से अपनी टीम में captain vice captain grand league की टीम में बना सकते हो, प्लस मिनी ग्रांड में बना सकते हो। ओके, फिर यहाँ से नेक्स्ट ऑप्शन जो निकल कर आता है गैम्बुआ, इनको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, सेंटर बैक है। यहाँ से मोशोविक, इनको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। हैंड्स, इनको भी ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि यार ये तीनों प्लेयर्स ऐसे हैं इतना इंटरसेप्शन टैकल का इनका पॉइंट आते नहीं है, तो इसलिए ट्राई नहीं करूँगा। लेकिन मैथ्यू बेकर अगर खेलता है तो आज इनको जरूर लेकर चलेंगे क्योंकि ये प्लेयर अच्छा है। अब उस कंडीशन में क्या करना कि यहाँ से ना आप टैप सोबा को ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि चांस बहुत कम रहेंगे खेलने के उस कंडीशन में। ओके, फिर यहाँ से मैं जैंग को ऑप्शन बचता है, इनको अभी के लिए पिक नहीं करके चला हूँ। बाकी यहाँ पर जो बोचुम की तरफ से एक जो बेहतर डिफेंडर हो सकता है ना वह सुआरेस, आप इन्हें ले सकते हो क्योंकि इसका इंटरसेप्शन टैकल का पॉइंट आ सकते हैं। सिलेक्शन पर ध्यान मत दो क्योंकि सिलेक्शन के हिसाब से अगर आप टीम बनाओगे तो कभी बेहतर नहीं बना सकते। अगर हेडर वाइज जाना तो आप यहाँ से हेडर में इस टीम की तरफ से इनको पिक कर सकते हो, जिसका डिफेंसिव वर्क इतना अच्छा नहीं रहेगा लेकिन क्या पता गोल आ सकता है। तो ये कुछ सेलेक्टेड प्लेयर है। अब हम बात करें मिडफील्ड सेक्शन से, तो मेरी पहली चॉइस डेमिर बे, जो कि इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा और इनको लेकर चलेंगे। रॉबर्ट एंड्रिक एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा तो इन दोनों प्लेयर्स को लेकर चलेंगे। फिर यहाँ से एरेंग्यूज एक अच्छा खासा प्लेयर है लेकिन चांसेस बहुत कम है, आपको सब्स्टिट्यूट में देखने को मिलेगा और इन्हें ग्रांड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। ओके, फिर बाकी यहाँ पर जो ऑप्शन बचते हैं इनमें से मैं किसी भी डिफेंडर को सजेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन होल्टमान आप इन्हें रख सकते हो जो कि पॉइंट दे सकता है और I think मैं टीम में लेकर चलूंगा। फिर बाकी ऑप्शन यहाँ से नदीम आमिरी है, आप इन्हें ले सकते हो, गोल में भी कंट्रीब्यूशन है तो असिस्ट में भी आ सकता है। फिर बाकी यहाँ से अशाना को ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, आदिल को ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा और बाकी जो ऑप्शन बचते हैं इनमें से मैं सिर्फ एनटीवी को पिक करता हूँ। क्यों? क्योंकि इसका असिस्ट और गोल दोनों में कंट्रीब्यूशन रखा है, तो इसलिए हम क्रिस्टोफर एनटीवी को पिक करके चलते हैं। फिर यहाँ से फ्लोरिन विट्स को रख सकते हो, ग्रांड लीग में ट्राई करना लेकिन स्मॉल लीग में मत करना। ओके, बाकी ऑप्शन किसी को नहीं लेना। तो अब हम बात करते हैं सेंटर फॉरवर्ड सेक्शन से। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं, जैसे कि मूसा डियाबी इस टीम की तरफ से टॉप क्लास प्लेयर है, गोल में भी असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन रहा, प्लस कैप्टन वाइस कैप्टन आराम से बना सकते हो। पैट्रिक सिक प्रीवियस सीजन का टॉप क्लास प्लेयर है, इस सीजन में सिर्फ इसका 2 गोल आए हैं लेकिन अच्छा कर सकता है। सरदार अजमोन है जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और आपके लिए बता दूं I think ये रशियन प्रीमियर लीग में भी खेला था और जेनिथ के लिए I think, तो ये उस टीम की तरफ से टॉप बेस्ट प्लेयर था, लेकिन इस सीजन में ये एक नई न्यू साइनिंग है तो कहीं ना कहीं स्टार्ट कर सकता है। फिर यहाँ से हेडसन ओडोई है जो कि चेल्सी की तरफ से खेलता था इससे पहले, इस तो इतना मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। बाकी ऑप्शन जो मुझे लगते हैं यहाँ से हॉफमान है, आप इन्हें रख सकते हो, बाकी किसी का चांस नहीं है खेलने के। ओके, मैं अभी के लिए मोशा डियाबी, पैट्रिक सिक और अपनी टीम में पिक कर चलता हूँ हॉफमैन। ओके, तो कैप्टनसी की अगर बात की जाए ना तो कैप्टनसी मेरी टीम में मूसा दियाबी और वाइस कैप्टन अभी के लिए पैट्रिक सिक को रखता हूँ। क्यों? पैट्रिक सिक एक बहुत बड़ा प्लेयर, गोल कर सकता है हल्की टीम के सामने। तो ये टीम का प्रीव्यू है दोस्त, लेकिन याद रहे ये एक डेमो टीम है, फाइनल टीम नहीं है, क्योंकि फाइनल टीम लाइनअप आने के बाद कि कौन सा प्लेयर 90 मिनट कंप्लीट खेलेगा और किस प्लेयर का ऐसा पॉइंट आएंगे जो बिना गोल के भी कर दे। अगर 90 मिनट खेलेगा गोल नहीं भी आए तो कम से कम 30-40 पॉइंट तो उसका होना चाहिए ना। उसके हिसाब से फाइनल टीम आपको Telegram channel पर अपडेट कर दी जाएगी। Telegram channel का लिंक टॉप के कमेंट, वीडियो डिस्क्रिप्शन, आप वहां से Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। अब कैप्टन वाइस कैप्टन देखो बेस्ट ऑप्शन है, आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन दे सकते हो grand league plus mini grand league में। फिर बाकी यहाँ पर जो ऑप्शन ये बचते हैं ना, इनको तो मैं इस टीम तरफ से ज़्यादा सजेस्ट किसी भी प्लेयर को नहीं करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, लेकिन आप ग्रांड लीग में डिफेंडिंग सेक्शन से जेरेमी और यहाँ से मैचल बेकर एक इंपॉर्टेंट रोल निभा सकता है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको जो वीडियो में बताया वो इजी समझ में आया होगा। तो thank you so much video complete देखने के लिए। दोस्त फिर से बोलूँगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि फुटबॉल प्रेडिक्शन आपको इस चैनल पर कंटिन्यू मिलती रहेगी। तो subscribe the channel. Okay, thank you.